Hello everyone and welcome back. इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं how to introduce yourself in an interview, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप किसी बैंक में जाते हैं या किसी Private Job के लिए आप अप्लाई करते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो आपसे यही पूछा जाता है। तो इसमें मैं आपको कुछ ऐसी स्ट्रैटेजीज बताऊंगी या ऐसे कुछ रीजंस बताऊंगी जिसकी वजह से आपसे ये क्वेश्चंस किए जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe and don't forget to press the bell icon. तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करती हूँ उन तीन रीजन से कि आपसे जो भी रिक्रूटर है वो ये क्वेश्चंस क्यों करता है। तो पहला रीजन आप देख रहे हैं यहाँ पे, टू मेक you comfortable, यानी कि जिस चीज के बारे में आपको सबसे ज्यादा पता होता है, यानी कि आपके बारे में। तो पहला क्वेश्चन आपसे इसीलिए किया जाता है ताकि आप रिक्रूटर के साथ कंफर्टेबल हो पाएं, आप अच्छे से आगे की कॉन्वर्जेशन उनसे कर पाएं। Next, how are you better और डिफरेंट फ्रॉम अदर्स। ऐसी क्या क्वालिटीज या ऐसी क्या स्किल्स हैं आपके अंदर जो आपको दूसरों से अलग या बेहतर बनाती हैं, ये आपको उस इंटरव्यू में अपने आ, खुद को इंट्रोड्यूस करते टाइम बताना होता है। नेक्स्ट, आपके स्किल्स या कौन से ऐसे वैल्यूज हैं जो आप उस कंपनी में ऐड कर सकते हो। कोई भी कंपनी जब आपको ऐड करती है, आपको हायर करती है, वो यही एक्सपेक्ट करती है कि आप उस कंपनीज में कुछ ऐसे वैल्यूज ऐड करेंगे जो उस कंपनी को आगे ग्रोथ में हेल्प करेगा। तो ये कुछ रीजंस ऐसे हैं जिसकी वजह से आपसे ये पहला क्वेश्चन किया जाता है। नेक्स्ट, आपको कौन-कौन सी ऐसी स्ट्रैटेजीज यूज करनी है इन क्वेश्चंस को आंसर करने में, वो मैं आपको इसमें बताने वाली हूँ। First, always start your introduction with a greeting. Like this is the basic manner. जब आप, जब भी आप, अ, किसी भी इंटरव्यू में जाते हैं या आप, अ, किसी भी रिक्रूटर से मिलते हैं तो सबसे पहले आप अपना introduction है वो आप ग्रीटिंग से शुरू करेंगे। Next, talk about your educational background. आपको इसमें ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देना है, यानी कि अगर आप ग्रेजुएट हैं या आप अंडर ग्रेजुएट हैं या आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं, वो चीज़ आपको इसमें, अ, थोड़ा ब्रीफ डिस्क्रिप्शन के साथ बतानी। Next, speak about your current और latest job रोल, यानी कि आपके अचीवमेंट्स। आपने पास्ट में अगर कोई जॉब किया हुआ है तो आपका जॉब प्रोफाइल या फिर आप, अ, कितना एक्सपीरियंस रहा है वो आप इसमें डिस्कस कर सकते हैं। साथ ही साथ आपके अचीवमेंट्स, कोई अवार्ड या फिर आपने अपनी सोसाइटी को, अपनी कंपनी को आगे कहीं रिप्रेजेंट किया है, उसके बारे में भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। Next, feel free to speak about your hobbies and passion, यानी कि apart from your professional life आप इसमें अपने बारे में कुछ बता सकते हैं कि आपकी हॉबीज या आप, आप किस चीज़ में ज़्यादा पैशनेट है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट, आपका क्लोजिंग स्टेटमेंट यानी कि कंक्लूजन। इसके अलावा अगर आप उसमें कोई अपनी, अपनी खुद की कोई अपनी तरफ से अगर बात उसमें ऐड करना चाहते हैं तो वो अपने कंक्लूजन में ऐड कर सकते हैं। Why are you applying for this job, यानी कि आप इसी जॉब प्रोफाइल के लिए इसी कंपनी में क्यों अप्लाई कर रहे हैं, उसका आंसर आपके लिए होना चाहिए आपके पास। Next, how it aligns with your future goals, यानी कि अगर आपसे डायरेक्टली अगर ये क्वेश्चन कर लिया जाए रिक्रूटर की तरफ से कि आप खुद को पाँच साल के बाद कहाँ देखना चाहते हैं, आपके पास कुछ ऐसे फ्यूचर गोल्स होने चाहिए उस जॉब से रिलेटेड, उस प्रोफाइल से रिलेटेड, तो आपको इसके लिए भी प्रिपेयर रहना है। लास्टली जैसे हमने शुरुआत में ऐड किया था आपके ग्रीटिंग्स, लास्ट में हम ऐड करेंगे that's all about me, thank you, यानी कि आपने अपनी तरफ से कंप्लीट कर दिया है, ये सब आपके बारे में है, थैंक यू। आगे से अगर रिक्रूटर, रिक्रूटर आपको कोई क्वेश्चन करता है उसके बाद आप उसका नेक्स्ट आंसर दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें ऐसी स्ट्रैटेजीज हैं जो आप आगे किसी भी इंटरव्यू में जाएंगे तो पहला क्वेश्चन जो आपसे किया जाएगा उसको आप आराम से क्लियर कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe and don't forget to press the bell icon. Thank you so much.